15 मंथ्स हमारी बाइक पुरानी हो चुकी है, फिर भी जो आपके बाइक का शाइन है वो कैसे आपने मेंटेन करके रखा हुआ है। तो जो आपके बाइक का क्लियर कोटिंग होता है पेंट का, वो डैमेज हो सकता है। मेरे क्लीनिंग के तीन प्रोसीजर्स हैं। Welcome to my channel PisToN NaV. So guys, आज की वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट ऑफ क्लीनिंग वीडियो होने वाली है, कॉज मैं भी एग्जाम्स में बिजी था, जिसकी वजह से मैं अपनी बाइक को अच्छे से क्लीन नहीं कर पा रहा था। तो एग्जाम्स के बाद आज फाइनली मुझे ब्रेक मिला है, मींस मेरे एग्जाम्स अब खत्म हो चुके हैं, तो सोचा क्यों ना अपनी बाइक की एक प्रॉपर क्लीनिंग करवा दी जाए। एंड कुछ दिन पहले कुछ सब्सक्राइबर्स ने मेरे से पूछा था कि भाई अपने बाइक की आप जो ये शाइनिंग है उसको कैसे मेंटेन कर रखा है, कॉज मेरी bike around one year and three months पुरानी है, मीन्स अराउंड फिफ्टीन मंथ्स हमारी बाइक पुरानी हो चुकी है, फिर भी जो आपके बाइक का शाइन है वो कैसे आपने मेंटेन करके रखा हुआ है। तो सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दी जाए एंड जो मेरे सीक्रेट प्रोसीजर है अपनी बाइक को क्लीन करने का वो भी शेयर कर दिया जाए। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डीले के। So before starting this video, if you like today's video just like, share and subscribe to my channel. तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस मेरे क्लीनिंग के तीन प्रोसीजर्स हैं, तो जिसमें से सबसे पहला प्रोसीजर होता है कि just check your bike chain sprocket set whether it is clean और नॉट. अगर क्लीन नहीं है तो आपको सबसे पहले इसे क्लीन करना है, कॉज अगर आप अपने बाइक को वॉश करवाते हो या कुछ भी करवाते हो तो चेन स्प्रोकेट पहले क्लीन होनी चाहिए, अदरवाइज
अदरवाइज़ अगर आप अपने बाइक के वॉशिंग के बाद अपने चेन को क्लीन करते हो तो जो इसके ल्यूब के पार्टिकल्स होते हैं वो आपके रिम्स, जो बाइक के रियर रिम्स होते हैं उसके साथ चिपक जाएंगे, जिन्हें फिर क्लीन करना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है। इसीलिए चेन क्लीनिंग को हमेशा अपने बाइक वॉश से पहले करें, अदरवाइज़ आपको डबल मेहनत करनी पड़ सकती है। तो चलो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा चेन बहुत ही ज़्यादा गंदा है, तो फटाफट से इसको क्लीन करते हैं एंड फिर आपसे मिलते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छे से हमारा चेन स्प्रोकेट अच्छे से एकदम क्लीन हो चुका है, हमने इसको एकदम बढ़िया तरीके से क्लीन कर दिया है। एंड हाँ, हमने आपको डिटेल में नहीं दिखाया है कॉज मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है। अगर आप चाहते हो वो देखनी तो आपको यहाँ आई बटन पर लिंक आ रहा होगा, आप वहाँ से वो वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस, यहाँ पे हमारा चेन हो चुका है क्लीन एंड अभी हम अपने चेन को ल्यूब नहीं करेंगे, सिर्फ क्लीन करके छोड़ देंगे, कॉज पहले हम अपने सेकंड स्टेप को देखेंगे। अगर सेकंड स्टेप हमारा कंप्लीट होता है उसके बाद ही हम अपने चेन को ल्यूब करेंगे। तो चलो अब चलते हैं हमारे सेकंड स्टेप की तरफ।
It's time for second step. Guys देखो, सेकंड स्टेप बहुत ही ज़्यादा ईजी है, वो है आपके बाइक की washing, but only if it's needed. अगर आपकी बाइक वॉशिंग की नीड है तभी करवाना, अदरवाइज आप माइक्रोफाइबर क्लॉथ से अपने पूरे बाइक को अच्छे से क्लीन कर सकते हो। और वो कैसे कर सकते हो, यहाँ पे आपको आई बटन में उस वीडियो का लिंक आ रहा होगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। सो गाइस देखो, जैसा कि अभी आप मेरे बाइक को देख सकते हो, यहाँ पे आपको माइनर से थोड़े बहुत डर्ट वगैरह दिखेंगे, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो इस पर भी ये देखो थोड़े बहुत आपको डर्ट वगैरह दिखेंगे। तो गाइज इन सब चीज़ों को आप अच्छे से माइक्रोफाइबर क्लॉथ से क्लीन कर सकते हो, बट जैसा कि वहीं पे आप यहाँ देख सकते हो, ये आप देखो ये बहुत ही ज़्यादा डर्टी है, जिसकी वजह से मुझे अपनी बाइक को वॉश करवाना ही पड़ेगा। एंड गाइज मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ कि प्लीज़ आप अपने बाइक को जितना कम हो सके उतना वॉश करवाओ, अदरवाइज़ जो आपके बाइक का क्लियर कोटिंग होता है पेंट का वो डैमेज हो सकता है। इसकी वजह से जितना ज़्यादा कम हो सकता है उतना ज़्यादा वॉश करवाओ। तो अभी ये नीडेड है तो मैं अपने बाइक को जा रहा हूँ वॉश करवाने, एंड अगर नीडेड नहीं होता है तो माइक्रोफाइबर क्लॉथ से क्लीन कर सकते हो बहुत ही ज़्यादा ईजिली। एंड गाइज आप पूछोगे कि हमें कितनी टाइम पे क्लीन करवाना चाहिए, मीन्स वॉश करवाना चाहिए अपने बाइक को, तो आप अराउंड एक मंथ में एक बार अपने बाइक को वॉश करवा सकते हो, उसमें आपके बाइक को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलो अब चलते हैं वॉशिंग स्टेशन पे एंड फटाक से अपने बाइक को वॉश करवाते हैं।
सो, यहाँ पे हम वॉशिंग स्टेशन पहुँच चुके हैं एंड यप ये कोई लेविश वॉशिंग स्टेशन नहीं है जिसका कोई एक ब्रांड नेम हो like bike care, bike spa और समथिंग लाइक that. ये एक लोकल सा बाइक वॉशिंग सेंटर है और you can say एक व्हीकल वॉशिंग सेंटर है और यहाँ पे हम आए अपनी बाइक को वॉश करवाने। एंड गाइज मैं भी आपको बता दूँ कि आपको ये फालतू के पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी अच्छे से शोरूम में जाके अपने बाइक को वॉश करवाने का। हाँ, अगर आपको ऐसा कोई शौक है तो आप जा सकते हो, अदरवाइज़ जितनी आपके बाइक को नीड है, जितनी वॉश की नीड है, वो यहाँ पे आपको प्रॉपरली मिल जाता है, तो आपको ऐसा अपना अनसंट पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। खैर चलो अपनी बाइक को फटाफट से वॉश करवाते हैं एंड उसके बाद आपसे मिलते हैं। वैसे मिलने से पहले मैं सोच रहा हूँ क्यों ना आपको एक अच्छा सा वॉशिंग का सिनेमैटिक शॉट्स दिखाया जाए, थोड़े से स्लो मोशंस दिखाया जाए। ओके तो चलो स्लो मोशंस आप लोग एंजॉय करो, उसके बाद आपसे मिलते हैं। सो, यहाँ पे हमारे बाइक की क्लीनिंग हो चुकी है कंप्लीट एंड होप आपको slow motions and cinematic shots अच्छे लगे होंगे। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी बाइक की वॉशिंग तो कंप्लीट हो चुकी है, बट अब हम अपने बाइक को एक ड्राई क्लोथ से अच्छे से क्लीन करवा रहे हैं, जिससे वॉशिंग के बाद जितने भी बचे कुछ ड्रॉपलेट्स है, जैसे कि आप सामने वाइजर पे देख सकते हो, वो सब अच्छे से क्लीन हो जाए। अदरवाइज अगर इस बाइक पे ड्रॉपलेट्स रह जाएंगे एंड इसके बाद मैं इस बाइक को ड्राइव करता हूँ तो जितने भी पैसे मैंने इन्वेस्ट करे इस बाइक के वॉशिंग पे वो सब वेस्ट हो जाएंगे। तो आप भी इस चीज़ को एकदम अच्छे से ध्यान रखना, जब भी आप अपने बाइक की वॉशिंग करवा रहे हो उसके बाद आप उसको ड्राई क्लोथ से अच्छे से जितने भी एक्सेसिव ड्रॉपलेट्स है उसको क्लीन करवा लेना, अदरवाइज आपके पैसे भी वेस्ट हो सकते हैं। सो होप कि आपको ये वॉशिंग का सब कुछ अच्छा लग गया होगा। एंड गाइज अब आप देख सकते हो कि हमारी बाइक कितनी अच्छी खासी शाइन कर रही है, जहाँ भी जो एक्स्ट्रा मिट्टी वगैरह मड वगैरह थे वो सब क्लीन हो चुका है एंड अब हमारी बाइक बहुत ही अच्छी खासी दिख रही है।
So now this is the third and the final step and guys ये वही स्टेप है जो हमने स्टेप वन में मिस किया था, वो था चेन ल्यूब करना। तो ये रहा हमारे हाथ में चेन ल्यूब। अब हमें अपने बाइक के चेन को ल्यूब करना है, कॉज हमने स्टेप वन में अपने बाइक के चेन को क्लीन करके छोड़ दिया था कि जब हमारी बाइक वॉश होके आ जाएगी उसके बाद हम चेन ल्यूब करेंगे। अदरवाइज़ अगर हम ल्यूब करके अपनी बाइक को वॉश करवाते तो मे बी हमारा ल्यूब डैमेज हो सकता था और मे बी वो चेन पे ज़्यादा दिन तक नहीं टिकता। इसकी वजह से हमने अभी चेन ल्यूब करने का सोचा है। तो चलो फटाफट से अपने चेन को ल्यूब करते हैं। सो, यहाँ पे हो चुका है हमारा थर्ड स्टेप कंप्लीट, मींस हमारा चेन अच्छे से ल्यूब हो चुका है एंड हमारे बाइक की चेन अब पहले से बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही है। सो फाइनली हमारे तीनों स्टेप्स हो चुके हैं कंप्लीट एंड सामने है आपके रिजल्ट। मीन्स हमने जो तीनों स्टेप्स फॉलो करे उसके बाद हमारी बाइक कैसी दिख रही है आपके सामने वो रिजल्ट है। तो गाइस चलो मैं आपको थोड़ी पास से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप मेरे टैंक के कलर को देख सकते हो, ये बिल्कुल भी डैमेज नहीं हुई है, ये आज भी बिल्कुल ब्रांड न्यू दिख रही है। सो होप कि आपको भी ये अच्छी दिख रही हो। एंड गाइज आज की वीडियो थी यही तीन स्टेप्स को फॉलो करते हुए। अगर आप भी इन तीन स्टेप्स को फॉलो करते हो ऑन अ कांस्टेंट और अ रेगुलर बेसिस तो आपकी बाइक भी अच्छे खासे टाइम तक अपने शाइन को मेंटेन करके रख सकती है। बट वहीं पे अगर आप अपने बाइक को मेंटेन नहीं करते हो, इन तीन स्टेप्स को फॉलो नहीं करते हो, तो फिर आपकी बाइक भी एक साल होने के बावजूद दस साल पुरानी लग सकती है। सो होप आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, एंड लगी हो तो please let me know in the comment section. And guys देखो, ये कोई सीक्रेट नहीं था, ये बस वही स्टेप्स है जो मैं रेगुलरली फॉलो करता हूँ। आप भी फॉलो कर सकते हो और अपनी बाइक के शाइन को मेंटेन कर सकते हो और अपनी बाइक को हमेशा ब्रांड न्यू रख सकते हो। सो, चलो इसी नोट पे करते हैं इस वीडियो को end. Thank you so much for watching my video. And अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर दो। तो चलो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव फन, बाय बाय।